हेलो फ्रेंड्स, आज की ताज़ा खबर में आप सबों की स्वागत है। jharkhand की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएगी सरकार। अनुसूचित जिले में सिर्फ इन्हीं जिलों में रहने वालों को ही तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नौकरी देने के प्रावधान को असंवैधानिक करार दिए जाने के jharkhand हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सरकार सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने याचिका दायर करने की अनुमति प्रदान कर दी है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, साइबर अपराध का कंट्रोल रूम जामताड़ा की जगह नालंदा बना। साइबर अपराधियों का गिरोह अब jharkhand के जामताड़ा के बदले नालंदा से कंट्रोल हो रहा है। इस गिरोह की नज़र सरकारी खातों की मोटी रकम पर हो रहती है। jharkhand में सरकार बैंक खातों से 21 करोड़ की फर्जीवाड़े की जांच के बाद सीआईडी की ओर से दर्ज की गई चार्जशीट में इसका खुलासा हुआ है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, जांच घटी तो संक्रमित मरीज भी घटे, पॉजिटिव घटी जीरो पॉइंट छः छः प्रतिशत। राज्य में नए मरीजों की संख्या लगातार कम हो रही है, लेकिन जिस हिसाब से मरीज की संख्या में कमी आई है उस हिसाब से पॉजिटिव में भी कमी नहीं हुई है। सितंबर से अंतिम पंद्रह दिनों से यदि अक्टूबर के बीते पंद्रह दिनों की तुलना की जाए तो मरीजों की संख्या लगभग सैंतालीस पॉइंट छियासी फीसदी की कमी आई है। पॉजिटिव की बात करें तो जीरो पॉइंट छः छः प्रतिशत की कमी आई है, जबकि जांच की बात करें तो इसी अवधि में दो लाख उनहत्तर हजार दो सौ छः सैंपलों की जांच कम हुई है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, नवरात्रि के सातवें दिन jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के समर्थकों के लिए चेन्नई से आई अच्छी खबर। नवरात्रि के सातवें दिन जब पूरे देश में मां कालरात्रि की पूजा हो रही थी, चेन्नई के एमजीएम सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल से jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अच्छी खबर आई। एमजीएम के डॉक्टर ने कहा कि जगरनाथ महतो की हालत स्थिर है, चिंता की कोई बात नहीं है। उनके फेफड़े को काफ़ी नुकसान पहुंच चुका है, इसलिए इन्हें ठीक होने में अभी वक्त लगेगा, लेकिन अब चिंता करने या घबराने की ज़रूरत नहीं है।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऊर्जा विभाग के इन भ्रष्ट पदाधिकारियों के खिलाफ एफआईआर करने के प्रस्ताव को दी मंजूरी। jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऊर्जा विभाग के भ्रष्ट पदाधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर जांच करने के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। जेरेड के पदाधिकारियों पर पद का दुरुपयोग कर भ्रष्टाचार करने का आरोप है।